सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे ही होंगे। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं अर्थशास्त्र का एक चैप्टर जिसका नाम है राज्य एवं राष्ट्र की आय। इस चैप्टर से जितना important question होगा मैं इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूं। तो ये चैप्टर नंबर टू है। अगर आपने चैप्टर नंबर वन नहीं देखा है तो चैनल के प्ले लिस्ट या डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। तो अर्थशास्त्र जितना चैप्टर होगा सभी का एक सीरीज चल रहा है, सभी का लगातार वीडियो आएगा, आप चैनल पर बने रहें। तो बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन की तरफ। तो इसका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यह कह रहा है कि भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। तो भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति यहाँ पर पूछ रहा है कि आय सर्वाधिक है, तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, तो गोवा राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेंगे। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। तो यहाँ पर भारत के किस राज्य का पूछ रहा था और यहाँ पर पूछ रहा है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को ए नंबर ऑप्शन याद रखना है। बिहार के किस जिले का पूछ रहा था, तो पटना जिले का प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है, तो भारत में वित्तीय वर्ष किस माह को कहा जाता है, किस माह से किस माह तक रहता है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को सी नंबर ऑप्शन याद रखना है। एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है और आप सभी को टिक भी लगाना है अगर क्वेश्चन पूछे तो। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि राष्ट्रीय आय का अर्थ है, तो राष्ट्रीय आय का अर्थ क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। उत्पाद के साधनों के आय को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि भारत के राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान लगाया था, तो भारत के राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने लगाया था, तो ये भी मोस्ट important question है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना है। दादा भाई नौरोजी ने भारत के राष्ट्रीय आय का आकलन सर्वप्रथम इन्होंने लगाया था। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है, दादा भाई नौरोजी। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि 2012 से 13 में भारत की प्रति व्यक्ति औसत आय पूछ रहा है कि कितनी थी, तो 2012 से 13 में भारत की प्रति व्यक्ति औसत आय कितनी थी, तो इसका राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल याद रखना है। अड़सठ हजार सात सौ संतावन रुपया प्रति व्यक्ति आय थी 2012 से 13 के बीच में। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि दादा भाई नौरोजी के अनुसार अठारह सौ अड़सठ में भारत की प्रति व्यक्ति वार्षिक आय थी, तो वह दादा भाई नौरोजी के अनुसार अठारह सौ अड़सठ में भारत की प्रति व्यक्ति वार्षिक आय कितनी थी, तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी को ए नंबर ऑप्शन याद रखना, मात्र बीस रुपया था। उस समय वार्षिक आय कितना था, तो मात्र बीस रुपया था। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है।
फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि राज्य घरेलू उत्पाद का आकलन किया जाता है, तो राज्य घरेलू उत्पाद का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो आपके पास चार विकल्प दिया गया और इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को सी नंबर ऑप्शन याद रखना, ए और बी दोनों, यानी वर्तमान मूल्यों पर और स्थिर मूल्यों के आधार पर राज्य घरेलू उत्पाद का आकलन किया जाता है। तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है ए और बी दोनों। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि बिहार की आय की सर्वाधिक योगदान होता है, तो बिहार के आय में सर्वाधिक योगदान किनका है? तो आपके पास चार विकल्प दिया गया और इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना है, कृषि क्षेत्र में बिहार की आय का सर्वाधिक योगदान कृषि क्षेत्र के द्वारा होता है। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने से प्रति व्यक्ति आय में होता है, तो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने से प्रति व्यक्ति आय में क्या होता है? तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना है। पर राष्ट्रीय आय में वृद्धि होने से प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है, इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। तो इस चैप्टर से जितना important question हो सके मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूं। इसे कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो आपके एग्जाम में पूछा नहीं गया हो और पूछने वाला नहीं है, तो सभी क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूं। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए और इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। इसके पिछले चैप्टर वाला क्वेश्चन है, अगर आपने इसका पिछले चैप्टर वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जाकर देख सकते हैं और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो प्रश्न यह है कि बिहार के विकास में डैश डैश एक बहुत बड़ी बाधा है, तो बिहार के विकास में कौन सी बड़ी बाधा है जो यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि बिहार के विकास में डैश डैश एक बहुत बड़ी बाधा है, तो इसका राइट आंसर जो भी होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। जैसे ए में दिया है कि सुखाड़, बी में दिया है बाढ़ और सी में दिया ए और ए तथा बी दोनों और डी में दिया इनमें से कोई नहीं थी। इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो में कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, बताने की कोशिश किया जाएगा। आई होप कि आप सभी को वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।